हलो फ्रेंड्स हमारे चनल यूनिक आड़ूज में आपका फिर्टर फ्वागत है आज हम बात करने वाले बिल्कुल नए परड़क्ट के बारे में जो कि महिंद्रा की तरफ से आ रहा है जिसका नाम एक्षवी टू डवल ओ भारते ब्यार में आप जानते हैं फ्रेंड छोटी टू डवल ओ को लांज कर रहा है जो कि इलेक्टिक पेट्रॉल और शेंजी दो भेंड में आपको देखनों को मिल जाएंगे तो क्या-क्या कुछ नए खास नए एक्षवी में आएगी जानते इस वीडियो में प्राजिंग की अगर हम बात करें तो पांच लाख निनानमेह रूपे से स्टार्फ होगी अन रोड अगाड इसी गारी के साथ-सात बात करें इसके गारे के लगजरी फीचर्स की तो गारी में देखनों को मिलेंगे आपको यह होंगे संडूल्प एलक्ट्रिक साथ-सांथ नए जो pananamik sunroof आपको देखनों को मिलेंगी taps of display आपको देखनों को मिल जाएगा tire pressing monitoring system 360D camera all new music system आपको देखनों को मिलेगा जो कि आप अभी बड़ी वाली XV में देख रहे हैं वाला music system आपको इसमें देखनों को मिलेगा साथ ही साथ अगर बात करें गारी के dimension के बारे में तो length आपको 4 मीटर से थोरी उपर देखनों को मिलेगी width 1.8 मीटर height 1.7 मीटर ground clearance आपको गारी का 180 M देखनों को मिल जागा R18 के नए availability देखनों को diamond cut देखनों को मिलेंगे जिसमें गारी के खुबसरत और इससे ज़्यादा बढ़ जाएगी इसी के साथ अगर हम बात करें इंजन के बारे में तो इंजन आपको 1.5 लेटर को पेट्रॉल इंजन देखनों को मिलेगी जो कि start hybrid के साथ देखनों को मिलेगा यहाँ पर आपको देखने के मिल जाएगी इसे साथ अगर हम बात करें पावर की तक्रीवन आपको 110 बेस्ट की पावर परडूस कर देगा इसे के साथ अगर हम बात करें डिजन इंजन की तो डिजन इंजन में आपको इसे के साथ अगर हम बात करें गारी के सबसे में चीज एडियस जो कि आपको इस गारी में देखने को मिल रहा एडियस सिस्टम आपको गारी में मिल जाएगा ABS, ABD, 8 airbag, heel hole, heel assist, engine immobilizer, electric control, tire monitoring pressing system जैसे function आपको गारी में देखने को मिल जाएगा जिसमें गारी बहुत ज्यादा सेफ हो जाएगी और बिल्कुल नया platform आपको गारी का नया देखने को मिलेगा So friend, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगी नई XV2 00 So friend, आपको वीडियो कैसा लागा हमें comment मक्स में जुरू बता है So friend, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए saved है and have a nice day, thanks for watching us